winzo app kaise use करें या winzo app kaise chalayen, आज के इस वीडियो में मैं आपको winzo app के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूं कि किस तरह से आप इसके थ्रू पैसे कमा सकते हैं, किस तरह से इसके ऊपर गेम खेलेंगे, किस तरह से इसका refer and earn program use करेंगे, किस तरह से इस ऐप के थ्रू एड कैश करेंगे और किस तरह से हम इस ऐप के थ्रू अपना अमाउंट विड्रॉल कर सकते हैं। सारी की सारी जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप रेफर एंड अर्न प्रोग्राम के थ्रू पर रेफर एक सौ बीस रुपए तक भी कमा सकते हैं। तो ज्यादा देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राघव त्रिपाठी और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल जिसका नाम है make in Hindi. आइए शुरुआत करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं कि किस तरह से आप winzo app का यूज करके अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हैं।
वैसे ही आपका नीचे की तरफ राइट साइड में आपको वॉलेट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वॉलेट बैलेंस में यानी कि अनप्लेड बैलेंस में आपको यहाँ पर अमाउंट देखने का मिलेगा, जितना आपने ऐड किया है वो अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आपका जो भी अमाउंट आप जैसे मान लीजिए कि लूडो खेलते हैं और आपने दस रुपये वाला मैच खेला और आपने थर्टी रुपी थर्टी फोर रुपीज़ जीत लिए, तो वो आपको देखने को मिलेंगे आपके वॉलेट ऑप्शन में। वॉलेट में जाएंगे तो विनिंग्स ऑप्शन जो आपको देखने को मिल रहा है तीसरे नंबर वाला, यहाँ पर आपको अमाउंट देखने को मिलेगा। जो भी आप विन करते हैं, कुछ भी आप अमाउंट विन करेंगे वो सारी की सारी अमाउंट यहाँ पर आती चली जाएगी और ये जो विड्रॉल अभी लॉक हो चुका है वो आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये अनलॉक तभी होगा जब आपका तीन रुपये विनिंग या उससे ज़्यादा हो जाएगी, तब आपको यहाँ पर ये लॉक हटने को देखेगा। उसके बाद आप यहाँ से अपनी अमाउंट जो भी यूपीआई आईडी है या फिर पेटीएम है या फिर आप यहाँ से बैंक अकाउंट है, ये तीनों माध्यमों के थ्रू आप यहाँ से अपना विड्रॉल कर सकते हैं। अब मैं आपको दूसरे ऑप्शन पे लेकर चलता हूँ। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है वर्ड वार का। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वर्ड वॉर की गेम्स देखने को मिलती हैं, जिसमें आपको टू रुपीज़ एंट्री देखने को मिल रही है, पाँच रुपये एंट्री देखने को मिल रही है। उसी हिसाब से यहाँ पर आपको प्राइसेस भी देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर how to play का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आपको बताया कि किस तरह से आप इसको खेल सकते हैं। ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको लगता है कि मैं ये गेम नहीं खेल सकता तो आप how to play पर क्लिक करके आप इस गेम के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। अब इन गेम्स को जो खेलता रहता है उनका एक लीडर बोर्ड भी होता है जिस पर बताया जाता है कि कितना वो अर्न कर चुके हैं। तो लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ आपको लीडर बोर्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोस्ट बूट, यहाँ पर फर्स्ट पे जो रहेगा उसको वन थाउजेंड विनिंग मिली हुई है, सेकंड में जो रहता है वो छः सौ रुपये और थर्ड पर जो है उसको छः सौ रुपये मिले हुए हैं। इस तरह से प्राइस ब्रेकअप भी है कि कितना प्राइजेस आपको मिलते हैं, यानी कि दो लाख प्लस अगर माइलस्टोन रहता है तो आपको दस हज़ार रुपये मिलते हैं। इस तरह से अगर आप गेम खेलते चले जाएंगे और आपका जिस हिसाब से रैंक होगा उस हिसाब से आपको यहाँ पर पैसे मिलते हैं। और यहाँ पर एक तो आपको जो विनिंग होगी दो रुपये लगा के, वो विनिंग तो आपकी एक्स्ट्रा है, उसके अलावा भी आपको जो मैंने लीडर बोर्ड दिखाया उसमें आप रैंक अगर अच्छा रखते हैं तो आपको उतना भी उसके अलावा भी यहाँ पर पैसे मिलते हैं। अब बीच वाला जो ऑप्शन है ये आपका एक तरह से होम का ऑप्शन है जो आपको विंजोमेनिया पर लेकर आता है। अब उससे अगला जो ऑप्शन है वो रेफर का है। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है गाइज, इसको आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि इसके थ्रू आप अनलिमिटेड अर्निंग कर सकते हैं, कोई इसका लिमिट नहीं है। जितना ज़्यादा लोगों को आप इसको रेफर करेंगे उतना ज़्यादा अर्निंग आपको होगा और यह अर्निंग बढ़ती चली जाएगी, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे बढ़ेगी। रेफर जब हम जाएंगे तो रेफर में यहाँ पर किसी भी पर्सन को अगर आप रेफर करते हैं, जैसे कि मैंने रेफर एंड गेट 25, तो मैं अगर किसी को भी यहाँ से रेफ़र करता हूँ तो मैं फेसबुक, यहाँ पर इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, चैट, रील्स, जहाँ पर इसको शेयर करना चाहूँ वहाँ पर शेयर करूँगा। और शेयर करने के बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ही मान लीजिए कि आपने 10 रेफ़र 20 रेफ़र किए, उसके हिसाब से आपको अर्निंग होगी।
जैसे कि यहाँ पर earning up to sixty five thousand per month दिया हुआ है। अभी आपको जो रेफरल का है वो पच्चीस रुपये मिल रहा है। मान लीजिए आपने चार रेफरल और कर दिए, फिर आप सुपरस्टार बन जाते हैं, ठीक है। ऐसे ही आपका रैंक जो है वो बढ़ता चला जाता है और बढ़ने के बाद आपका जो अमाउंट है वो आप पर रेफर पे एक सौ पच्चीस रुपये तक भी कमा सकते हैं अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा रेफ़र करते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये आती है कि आप जिस पर्सन को रेफ़र करते हैं अगर वो आगे गेम खेलता है, ठीक है ना, उसका परसेंटेज भी आपको लाइफ टाइम मिलता रहता है। यानी कि मान लीजिए कि आपने किसी को रेफ़र किया और उसने रेफ़र का अमाउंट तो आपको मिल ही गया तुरंत के तुरंत, उसके बाद उसने दस रुपये की, बीस रुपये की, पचास रुपये की जो भी गेम वो अपनी विंजो में खेल रहा है उसका परसेंटेज आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली आता चला जाएगा। जब तक वो खेलेगा, चाहे वो एक साल के बाद खेले चाहे वो दो साल के बाद खेले, जो भी अमाउंट की गेम खेलेगा वो आपके यहाँ पर विंजो अकाउंट में आएगा। वो कहाँ आएगा? वॉलेट में, विनिंग्स ऑप्शन में, जहां पर आप इसको विड्रॉल कर सकते हैं। तो ये चीज़ तो यहाँ पर रेफर की हो गई है गाइज। उसके साथ और भी गेम्स यहाँ पर मौजूद हैं, जैसे कि यहाँ पर जो न्यू ऐड यहाँ पर गेम है वो है प्लेयर एक्सचेंज। ये बहुत ही शानदार गेम है, इसकी सहायता से आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि आज जो मैच है वो बांग्लादेश और पाकिस्तान का है। तो यहाँ पर इस मैच के जो भी प्लेयर्स हैं, सी ऑल पर हम क्लिक करेंगे, इसमें आपको सारे प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि इफ्तिखार अहमद जो है उसका रेट 1.1 रुपीज़ है, यानी कि एक शेयर का रेट उसके 1.1 रुपीज़ है। अगर आप इफ्तिखार अहमद को खरीदते हैं तो आपको एक शेयर 1.1 रुपीज़ में मिलता है। और मान लीजिए कि मैं इसके ये यहाँ पर 1500 शेयर खरीद लेता हूँ, या आप इतने मान लीजिए 1750 में शेयर खरीद लेता हूँ और ये मेरे को मिल रहे हैं अठारह सौ चवालीस रुपये में, और अठारह सौ चवालीस रुपये में मैंने इसको खरीद लिया। उसके बाद मान लीजिए कि यह जो शेयर है 1.1 है और इफ्तिखार अहमद आज के मैच में 50 रन मार देता है, तो यहाँ पर इसका जो शेयर प्राइस है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, यानी कि इस प्लेयर की वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। और ये शेयर बढ़ते ही आपको बेनिफिट ये होगा गाइस कि आपके जो प्राइसेस हैं यहाँ पर 1871 है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। यानी कि अगर ये 1.1 रुपीज़ का शेयर है वो पाँच रुपये में हो जाता है तो आपके यहाँ पर फोर पॉइंट समथिंग रुपीज़ बढ़ जाएंगे और वो रुपीज़ आप बहुत ही आसानी से यहाँ से विड्रॉल कर सकते हैं। जैसे ही आप प्लेयर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा सेल और बाय का, आपने उसके ऊपर सेल पर क्लिक कर देना है और अपने जितने भी शेयर्स हैं उनको आपने सेल कर देना है, सेल पे लगा देना है और ऑटोमेटिकली वो सेल हो जाएंगे। और सेल होने के बाद आपके वॉलेट में यहाँ पर विनिंग्स में बैलेंस आ जाएगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, इसी तरह से आप कोई भी प्लेयर यहाँ से खरीदिए, वो आपने खरीदने के बाद उसके शेयर्स आपके पास आ जाएंगे और जैसे ही वो अच्छा खेलेगा वैसे ही आपको इनकम जनरेट होगी। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको फुटबॉल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आप फुटबॉल के प्लेयर्स पे भी यहाँ पर शेयर खरीद सकते हैं, यानी कि जिस प्लेयर को खरीदेंगे और वो अगर आपका नेक्स्ट मैच में अच्छा खेलता है तो आपको यहाँ पर उसके शेयर के प्राइसेस बढ़ जाएंगे और आप उसको सेल कर सकते हैं। उसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा और भी बहुत सारी गेम्स आपको गाइस देखने को मिलती हैं यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर आपको पता है आजकल फैंटेसी लीग्स बहुत ज़्यादा खेला जाता है, तो यहाँ पर विंजो फैंटेसी का ऑप्शन भी दिया गया है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप क्रिकेट फैंटेसी भी खेल सकते हैं। जैसे कि पाकिस्तान और बांग्लादेश का मैच होने वाला है तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो इसके ऊपर सबसे अच्छी बात यह है गाइस, दूसरी भी फैंटेसी लीग्स हैं, आप सोचोगे कि इसमें बेटर क्या है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर कंपटीशन बहुत कम है। अब देखिए टोटल स्पोर्ट्स जो हैं वो सत्तर हज़ार हैं, यानी कि सत्तर हज़ार लोग एक जगह खेल रहे हैं और एक जगह पचास लाख एक करोड़ लोग खेल रहे हैं, तो कंपटीशन ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। और यहाँ पर आपको सिर्फ ट्वेंटी फोर रुपीज़ देने होते हैं और फर्स्ट प्राइज़ आपको डेढ़ लाख रुपए तक यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ पर आप बहुत ही आसानी से इनकम जनरेट कर सकते हैं। और सेम प्रोसेस यहाँ पर भी है कि आपने यहाँ पर अमाउंट लगाया और अपनी टीम को क्रिएट किया और बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर अर्निंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर विनर्स जो हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो जो विनर्स हैं ये देखिए यहाँ पर आपको विनर्स देखने को मिलता है, यानी कि जो श्रीलंका और अफगानिस्तान का मैच था उसके अंदर फर्स्ट रैंक किसको मिला है, सेकंड रैंक किसको मिला है, जो पुराने मैच हुए हैं उनके रैंकिंग भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई गाइज यहाँ पर अर्निंग की। अब मैं आपको मेन चीज़ ले चलता हूँ। यहाँ पर हमने अपनी गेम्स खेल ली, उनको उनसे अर्न कर लिया और अर्न करने के बाद जो वॉलेट में बैलेंस आया वो यहाँ पर जाना है और यहाँ से विड्रॉल पर क्लिक करके हमने अमाउंट अपना निकलवा लेना है। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि केवाईसी बहुत ज़रूरी है गाइज। केवाईसी के लिए आपको क्या करना है, अपनी प्रोफाइल ऑप्शन में चले जाना है और प्रोफाइल ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ सेटिंग्स में चले जाएंगे और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर केवाईसी डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको using Aadhaar card and OTP और पैन कार्ड, ये दोनों चीज़ें वेरिफिकेशन करनी होंगी। यानी कि यूजिंग आधार कार्ड ओटीपी, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको अपना आधार कार्ड का नंबर और यहाँ पर अपना ये जो यहाँ पर टेक्स्ट दिया गया है ये आपने फिल करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके यहाँ पर मोबाइल नंबर, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको डालना होगा यहाँ पर। उसके बाद आप यहाँ से अपना आधार कार्ड वेरीफाई कर पाएंगे। उसके बाद आपने पैन कार्ड करना है, पैन कार्ड की फ़ोटो डाल देनी है और उसके बाद आपका यहाँ से पैन कार्ड भी वेरीफाई हो जाएगा और आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। केवाईसी कंप्लीट करने का फ़ायदा ये है गाइस, आप आने वाले समय में अगर थोड़ा भी अमाउंट ज़्यादा निकालते हैं तो आपको फिर प्रॉब्लम आएगी, आपका अमाउंट नहीं निकल पाएगा। इसीलिए मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ कि आप अपना मोबाइल नंबर उसी से ही अकाउंट बनाइए जिससे आपको आने वाले समय में प्रॉब्लम ना हो कि आपका मेरा नंबर ये वाला नहीं चल रहा है या फिर मैं अपना नंबर चेंज करना चाहता हूँ, तो ये चीज़ें बाद में विंजो पर नहीं हो पाएंगी। ना तो आप यहाँ से यूपीआई आईडी, ना तो आप अपना बैंक अकाउंट नंबर, ये एक बार ही फिल होगा, उसके बाद आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। तो गाइज़ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से विंजो के थ्रू अर्निंग कर सकते हैं।
केवाईसी कर सकते हैं और विड्रॉल कर सकते हैं। आशा करते हैं दोस्तों आपको winzo app use करनी आ गई होगी और winzo app के थ्रू पैसे कमाने के बारे में जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।